दोस्तों, कल हम सभी फटी हुई आंखों से देखते रह गए कि यूनाइटेड किंगडम, जो कि अपने आप को दुनिया का सबसे बड़ा डेमोक्रेसी का ठेकेदार बताता है, वहां रूल ऑफ लॉ की धज्जियां कैसे उड़ाई जाती हैं। भारतीय राजदूत गुरुद्वारे में कोई बिन बुलाए नहीं गए थे, उनके पास निमंत्रण था, पूरा का पूरा कार्यक्रम पूर्व नियोजित था, उसके बावजूद ये उद्दंडता की गई। वो भी कब? जबकि ब्रिटिश पुलिस तैनात थी। उनकी पुलिस खुद बोल रही है कि भैया हम तो समय पर पहुंच गए थे। अरे भैया जी, क्या आपके पहुंचने का हम अचार डाल लें? अब हमारे देश के लोग हैं, यूके से तो कुछ बोल नहीं सकते, तो गालियां हमें दे रहे हैं कि तुम यूके को बुरा भला क्यों कह रहे हो। अरे यूके छोड़िए, अगर यही घटनाक्रम भारत में किसी ब्रिटिश राजदूत के साथ होता तो दुनिया की मीडिया भारतीय पुलिस से क्या यह सवाल नहीं पूछती कि आपकी उपस्थिति के बावजूद कैसे हमारे राजदूत को भागना पड़ गया? दोस्तों, जो सवाल ये गोरे पूछते हैं वही हमने पूछ दिए तो बुरा गोरों को नहीं लग रहा है, हमारे देश के लोगों को बड़ा बुरा लग रहा है यार कि क्या कह दिए ये। अरे भैया, ब्रिटेन ने 200 साल राज किया है भारत पे, तो थोड़ी सी तो गुलामी, थोड़ी सी तो विनम्रता बनती है। अरे भैया जी, भाड़ में जाए ऐसी विनम्रता। हम ब्रिटिश लॉ एंड ऑर्डर की तारीफ तो जनाब तब करते जब तमाम अवरोधों को पार करते हुए कार्यक्रम पूर्णतः सफलतापूर्वक आयोजित होता। अरे भैया जी, कार्यक्रम भी क्या था, वहां पर जो सिख कम्युनिटी रहती है उसके खिलाफ भारतीय राजदूत की जिम्मेदारी है, वो उन्हें बताए कि भैया जी काउंसलर सर्विस है आपके लिए, वीजा प्रोसेसिंग के नियम हैं, कोई दिक्कत आए तो भैया जी क्या करना है आपको। तो वास्तव में वो मदद करने गए थे और भैया जी हवन करते हुए उनके हाथ जला दिए गए। स्वाभाविक है ब्रिटिश पुलिस की अक्षमता दुनिया देखती रह गई। रही बात उन खालिस्तानियों की, तो भैया ब्रिटेन का कहना है कि भैया जी हम एक्शन लेंगे। अरे भैया जी कौन सा मुहूर्त निकलवाए हो, कब लोगे एक्शन? मतलब उन्होंने वीडियो डाल दिया, आप अभी तक हवा फांक रहे हो, आसमान में तारे गिन रहे हो। ये दोस्तों इनकी गंभीरता को दर्शाता है। हाँ, ये बात जरूर है कि अगर हम कनाडा और यूके की तुलना करें तो यूके हमारे लिए बेहतर है। जब जब भारत सरकार ने चिंताएं जाहिर करी तब तब यूके ने एक्शन लिया है। तो भैया जी आपने पुराना एक्शन लिया, हमने आपकी तारीफ कर दी, तो भैया जी इसका मतलब ये थोड़ी है कि अब आप एक्शन ना लो। भाई साहब अब तो आपसे अपेक्षा और ज्यादा है। यूके में इंडो पैसिफिक की बड़ी मिनिस्टर कहती हैं कि हमें बड़ी चिंता हो रही है, राजदूत की सुरक्षा करना तो हमारी जिम्मेदारी थी। अरे मैडम आपका मुंह उदास है, तो भैया जी क्या आपका फोटो मड़वा के हम दीवार पर टांग लें? क्या चाहिए? मतलब आप एक्शन लीजिए, गिरफ्तार कीजिए, और यदि आप नहीं करेंगे तो इस तरह की गतिविधियां जो आज सिर्फ यूके में हो रही है वो पूरी दुनिया में होंगी। हम ब्रिटेन को उन्हीं मापदंडों पर कसेंगे जिन पर वो हमें कसते आए हैं। जितनी सुरक्षा ब्रिटेन अपने राजदूतों के लिए भारत में चाहता है, बिल्कुल उसके बराबर हंड्रेड परसेंट सुरक्षा भारत को ब्रिटेन ने देनी होगी। भाई साहब, ये कोई उपकार नहीं कर रहे हैं, कोई एहसान नहीं कर रहे हैं, इनकी जिम्मेदारी है, तभी भारत ने वहां पर अपना दूतावास खोला है। ऋषि सुनक साहब का बड़ा सम्मान करते हैं, लेकिन भाई साहब ब्रिटेन की जो डीप स्टेट है, ब्रिटेन की पुलिस है, खुफिया संस्थाएं हैं, आज की डेट में उनकी हैसियत दो कौड़ी के ठुल्ले से ज्यादा नहीं है। तीन लोगों ने कार्यक्रम रुकवा दिया और आप भैया सीटी भी नहीं बजा पाए। इसे भाई साहब हम निकम्मापन ना कहें तो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी से आपको पॉलिटिकली करेक्ट अच्छा सा सुनाई देने वाला शब्द मिल जाए तो इस्तेमाल कर लीजिएगा। और दोस्तों, साल में एकमात्र पड़ने वाले महालक्ष्मी व्रत का आज आठवां दिन चल रहा है, देरी मत कीजिएगा, छह अक्टूबर को यह व्रत समाप्त हो जाएगा। साल में एक बार पड़ता है, इसलिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स ज्वाइन कर लीजिए, ताकि महालक्ष्मी जी के आदेश को आप आंकड़ों के माध्यम से पढ़ने की कला सीख पाएं।